हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अपना काम समय पर कर रहे होंगे। तो हमने पिछली कक्षा में क्या किया था? हमने पिछली कक्षा में किया था घात और घातांक, और हमने क्या किया था? घातांक के नियम, और हमने उस पर आधारित कुछ प्रश्न भी किए थे, है ना बच्चों? आशा करती हूँ आपको बहुत आसान लगा होगा घात और घातांक। हमने कैसे मान ज्ञात करना है, कैसे धनात्मक घातांक में बदलना है, कैसे हमने सरल करना है। और आशा करती हूँ आपने सारा अपना होमवर्क अच्छे से किया होगा। ठीक है बच्चों? ओके बच्चों, आज हम क्या करेंगे फिर? आज हम करेंगे संख्याओं को मानक रूप में कैसे करते हैं और सामान्य रूप में कैसे व्यक्त करते हैं। ठीक है बच्चों, संख्याओं को मानक रूप में कैसे व्यक्त करते हैं और सामान्य रूप में कैसे व्यक्त करते हैं। तो पहला आज हम करेंगे मानक रूप में कैसे व्यक्त करते हैं। ठीक है, हम करते हैं मानक रूप में बदलो। ठीक है, तो हमारे मानक रूप में व्यक्त करो में कैसे हम बदलते हैं, देखिए। मान लीजिए कि हम हमें दे रखा है जीरो दशमलव जीरो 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 जीरो, ओ ओ, देखिए जीरो दशमलव जीरो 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 पैंतीस को मानक रूप में बदलो। हमने क्या करना है, ये तो हमें आप लोगों को पता ही होगा ना कि दशमलव हटा के ये ये जो आप देख रहे हो, ये दशमलव को हम बटा में कैसे बदल सकते हैं। अगर हम इस दशमलव को हटा दें इस दशमलव को अगर हमें हटाना हो बच्चों तो हम क्या करेंगे? हम गिनेंगे दशमलव के बाद कितने नंबर हैं, कितनी संख्याएँ हैं। दशमलव के बाद कितनी संख्याएँ हैं। जैसे हम यहाँ पे गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। तो कितनी संख्याएँ हुई दशमलव के बाद? छ। तो हम क्या करेंगे? पैंतीस बटा एक लिख के छ जीरोएं। ठीक है बच्चों, पैंतीस बटा छह जीरोएं। ये समझ में आ गया ना, छह जीरोएं कहाँ से आई? छह जीरो कहाँ से आई? दशमलव हटाने के लिए क्या करना पड़ता है? एक लगाना पड़ता है। उसके बाद जीरो कितनी लगाते हैं हम? दशमलव हटाने के बाद जितने आपके जितनी संख्याएं हैं, जैसे यहाँ पर कितनी संख्याएं दशमलव के बाद? एक, दो, तीन, चार, पांच और छ। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। हमें मानक रूप में व्यक्त करने के लिए बच्चों पहले बटा में प्रकट करना पड़ेगा। हमने बटा में प्रकट कर लिया। अब हमने क्या करना होता है बच्चों, अब हम अब हमने सिर्फ यहाँ पर हमारा एक ही दशमलव होना चाहिए, एक ही संख्या से पहले दशमलव होना चाहिए। तो उसके लिए हमें ये जो सारी जीरोएं हैं इसे हटाना पड़ेगा। कितनी जीरो को हटाना चाहिए हमें? एक, दो, तीन, चार, पाँच। इन जीरो को हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों बताओ? हमें पांच जीरो से ही गुना करना पड़ेगा और पांच जीरो से ही भाग करना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, फिर हम इन पांच जीरो को इन पांच जीरो से काट देंगे। हमारे पास क्या बचा? पैंतीस बटा दस गुना एक बटे एक लाख। हम दोबारा से देखते हैं यहाँ से। हमने पहले तो इसे बटे में लिख लिया, पैंतीस बटे एक लिख के जितने हमारे दशमलव के बाद संख्याएं थी, छह संख्याएं थी, तो हमने छह जीरो लिख ली। हम उसके बाद हमने क्या देखना होता है कि यहाँ पर ना, यहाँ पर जैसे यहाँ पर दो संख्याएं हैं तो हमने यहाँ पर एक संख्या के बाद दशमलव होना चाहिए सिर्फ, तो हमें सिर्फ क्या चाहिए? दस। अगर हमें यहाँ पर क्या चाहिए? दस, तो हम क्या करेंगे? सिर्फ अगर हमें एक संख्या के बाद, जैसे मान लो हमें तीन पॉइंट पाँच चाहिए, तीन पॉइंट पाँच चाहिए, ठीक है, तीन दशमलव पाँच चाहिए। तो तीन तीन दशमलव पाँच चाहिए अगर हमें, तो हम इसे उड़ा के ही यहाँ पे दस चाहिए ना हमें, यानी कि तो दस तभी बन सकता है जब मैं बाकी की पाँच जो ये जीरोएं हैं हटा दूं। पांच जीरो हटाने के लिए ऊपर पांच जीरोएं होनी चाहिए, ठीक है ना बच्चों? समझ आ रहा है बच्चों? ध्यान से देखो, समझ आएगा, इधर देखो सारे, ठीक है। और हमें, और मैं अपने पास से पांच जीरो तो लगा नहीं सकती, तो मुझे नीचे भी पांच जीरो लगानी पड़ेगी। पांच जीरो नीचे लगानी पड़ेगी, तो मैं क्या कर दूंगी, यहां से भी पांच जीरो कट और यहां से भी पांच जीरो कट, ठीक है, काट दूंगी ये जीरोओं को। तो क्या बचेगा, पैंतीस बटे दस गुना एक बटे एक लाख। अब मैं कैसे लिख दूंगी, पैंतीस को मैं क्या लिख सकती हूँ, यहाँ पे इसे दशमलव में बदलो, तीन पॉइंट पांच मतलब तीन दशमलव पांच गुना एक बटे दस की घात पांच। इसे कैसे लिख सकती हूँ, अब यहां पर मुझे क्या करना है, जो मेरी ये ऋणात्मक, ये मेरी धनात्मक घात है, प्लस की घात है ना, जमा की घात, मुझे इसे ऋणात्मक बनाना है, ऊपर लेके जाना है, तो ऊपर ले जाऊंगी तो अपने आप ऋणात्मक घात में बदल जाएगा। समझ में आया कुछ बच्चों? जिस जिस बच्चे को समझ में आया बहुत अच्छी बात है, जिसको नहीं समझ में आया वो एक बारी फिर दोबारा से देखेंगे। देखिए एक और प्रश्न देखिए इसी तरह का, zero point zero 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 दो चार। ठीक है बच्चों, पहला स्टेप, हमने पहला काम क्या करना है, पहला काम करना है इसे दशमलव को तोड़ना है, हमने दशमलव हटाना है। चौबीस बटा एक लिख दो। एक लिखने के बाद क्या करना है, संख्याएं गिनो कितनी है, कितनी संख्याएं हैं हम देखेंगे, एक दो तीन चार पांच छह, छह संख्याएं हैं, तो क्या करेंगे, छह जीरोएं लगा दी। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया? पहला पहला काम कर दिया हमने, सब बच्चों ने कर लिया अपनी कॉपियों पे, करिए सब फटाफट से, चलिए फटाफट। अब देखिए अब क्या करना है, अब हमने वही काम, अब हमारे पास यहाँ पर चौबीस है, हमने चौबीस को क्या करना है, सिर्फ एक संख्या के बाद पॉइंट होना चाहिए, दशमलव होना चाहिए। तो अगर हमें एक संख्या के बाद दशमलव होना चाहिए तो अगर हम उड़ा के देखें इसे दस चाहिए नीचे, ठीक है, तो यानी कि मुझे ये जो जीरोएं हैं, ये जो मेरे पास जीरोएं हैं, ये वाली ज़ीरो का कोई मतलब नहीं है, इन ज़ीरो को मुझे हटाना है, ठीक है? अब सारे बच्चे ध्यान से देखें इस तरफ़, सारे बच्चे देखें इस तरफ़, जिनको समझ नहीं आया था तभी समझ में आएगा। देखिए देखिए इस तरफ़ देखिए, फटाफट आ जाइए, इधर देखिए, बोर्ड पर देखिए। हम क्या करते हैं, हमें पाँच ज़ीरो अगर हटानी है तो हम पाँच ज़ीरो यहाँ लगा देते हैं और पाँच ज़ीरो ही नीचे लगा देते हैं। देखिए देखिए बच्चों, ध्यान से ये वाला काम ध्यान से देखो। हमने क्या किया है यहाँ पर, ध्यान से सुनो। हमने इसे हटाना था, ठीक है, इसे हटाना था, इन संख्याओं को, इन पाँच ज़ीरो को हटाने के लिए हमें एक बारी पाँच ज़ीरो से गुना करना पड़ा, एक बारी भाग करना पड़ा। सब बच्चे लिख रहे हैं अपनी कॉपियों पर कि नहीं? मैं उम्मीद करती हूँ कि सब बच्चे लिख रहे होंगे। जिस बच्चे ने अच्छे से पढ़ना है, बड़े होके कुछ बनना है, वो बच्चे अपनी कॉपियों पर प्रश्न ज़रूर कर रहे होंगे। बनना है ना बच्चों तुमने बड़े होकर कुछ? सब बच्चे अफसर बनेंगे। चलो करो आगे। अब क्या करेंगे? पाँच ज़ीरो से पाँच ज़ीरो उड़ा दी, तो क्या बचा बच्चों? चौबीस बटा दस गुना एक बटे एक लाख। समझ में आ रहा है बच्चों? उतार रहे हो आप अपनी कॉपीज पर? उतारिए, फटाफट उतारिए बच्चों। इसको अब हम क्या कर सकते हैं, फटाफट बताइए मुझे। यस, मैं देख रही हूँ बच्चे लिख रहे हैं, बहुत अच्छे बच्चे हैं मेरे। फटाफट दो पॉइंट चार मतलब दो दशमलव चार गुना एक बटे दस की पांच। अब हम इसे क्या लिख देंगे? अब हमने दस की पांच को भी ऊपर लेके जाना है, ठीक है ना बच्चों? तो दस की पांच को हम लिख देंगे दस की माइनस पांच। हम इसे ऋणात्मक घात में चेंज कर देंगे। समझ में आया बच्चों को क्वेश्चन? ये प्रश्न किस किस बच्चे को समझ में आया? वो फटाफट दूसरा क्वेश्चन करेगा, ठीक है? और जब मैं मेरे से पहले क्वेश्चन निकालेगा वो बच्चा जिसको ये क्वेश्चन समझ में आ गया। बच्चे फटाफट काम करेंगे, मुझे पता है बहुत ही अच्छे बच्चे हैं। देखिए अब देखिए हम अगला उत्तर करेंगे, अगला क्वेश्चन करेंगे। देखिए चार ज़ीरो पांच एक, दो, तीन, चार ज़ीरो इसको हमने वही क्या करना है? मानक रूप में व्यक्त करना है। अब मानक रूप में व्यक्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमें वही, देखिए, अब यहाँ दशमलव तो है ही नहीं। हमें पहले से ही एक बिना दशमलव के संख्या दी हुई है। अब हमें सिर्फ़ ये करना है कि हमें क्या चाहिए? चार, ये चाहिए ना, एक ही संख्या के बाद दशमलव चाहिए। ये हमें चाहिए चार दशमलव ज़ीरो पाँच, चार ज़ीरो ये चाहिए। इसके लिए अगर हम देखें, हमें दशमलव काट के कितने की ज़रूरत है? जीरोस की कितनी शून्य की ज़रूरत है? एक, सब बच्चे मेरे साथ गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छ। तो सब बच्चे क्या करेंगे? हम इस संख्या को एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। यहाँ पे भी लिखेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। ठीक है बच्चों? सब बच्चों ने कर लिया? यानी कि हम क्या करेंगे? अब देखिए सारे बच्चे समझ में आ गया छह ज़ीरो कहाँ से आई हैं? अब देखिए सारे, हमें जो संख्या दी हुई है, उस संख्या को हम दस लाख से गुना करेंगे और दस लाख से ही भाग कर देंगे। आया बच्चों समझ में? अब हमें भाग करने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमें पहले तो चार ज़ीरो खत्म करनी है इसके पीछे की। चार ज़ीरो से चार ज़ीरो हमने काट दी। क्या बचा? चार सौ पाँच गुना। इसको क्या लिख सकते हैं हम? दस कितनी ज़ीरो है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। दस की घात छ बटा दस की घात दो। अब हमने पीछे वाले हमने क्लास में किया था, पिछली वाली क्लास में। अगर हमारी घातें अलग हों, लेकिन यहाँ पर हम क्या देख पा रहे हैं? आधार बराबर हैं और भाग में है, लेकिन हम इसे माइनस तो करेंगे ही नहीं, क्योंकि मुझे सौ तो इसके नीचे चाहिए। इसके नीचे सौ होगा, तभी तो मैं इसे लिख पाऊँगी ना, चार दशमलव ज़ीरो पाँच गुना दस की छह। बन गया ये मेरा मानक रूप। समझ में आ रहा है बच्चों? जिस जिस बच्चे को समझ में आ रहा है, वो मेरे साथ, मेरे से भी पहले एक उत्तर निकाल लेगा। और वो बच्चा बहुत ही अच्छा बच्चा होगा।
ठीक है बच्चों, समझ में आया? हमारा मेन क्या है उद्देश्य? है हमने जैसे ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात हमारे पास संख्याएँ हैं। हमने क्या करना है? सिर्फ़ हमारा उद्देश्य है कि यहाँ चार के बाद बस एक दशमलव हो, ये बनाना है। इसके लिए हमें कितनी ज़ीरो की आवश्यकता है मैंने लगा के देखा? छह ज़ीरो की। तो मेरे को छह ज़ीरो की आवश्यकता थी तो मैंने क्या किया? छह ज़ीरो से गुना कर दी और छह ही ज़ीरो से भाग कर दी। उसके बाद मैंने क्या किया? यहाँ से चार ज़ीरो काट दी, यहाँ से चार ज़ीरो काट दी। बच्चों को समझ आ रहा है? जिस जिस बच्चे को समझ आ रहा है वो फटाफट काम करेगा। यहाँ पर देखिए कितनी ज़ीरो थी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। छह ज़ीरो थी, यानी कि क्या हो गया? दस की घात छ। ठीक है बच्चों, और नीचे क्या हो गया? दस की घात दो। दस की घात दो थी तो मैंने यहाँ लिख दिया सौ। इसको मैंने ऊपर यहाँ पे क्या करूँगी? देखो, ये बात मैं तुम्हें समझाती हूँ बच्चों, ये वाली बात ध्यान से देखो। अगर नीचे दो जीरोएँ हैं तो ऊपर दो संख्याओं से पहले दशमलव लगा देना है। ठीक है? जैसे दो जीरोएँ हैं तो पीछे से शुरू करो गिनना। एक, दो। दो संख्याओं के बाद दशमलव लगा देना है, जैसे हमने यहाँ लगाया, देखो। दो संख्याओं के बाद लगाया ना, पाँच एक संख्या, ज़ीरो दूसरी संख्या, हमने यहाँ पे क्या लगा दिया? दशमलव। ये मेरा क्या हो गया? मानक रूप। समझ में आया बच्चों को? इस तरह हम एक और प्रश्न करेंगे। देखिए, अगला प्रश्न। ये बहुत ही सरल, बहुत ही सरल उत्तर है, प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा। अब हम अगला देखेंगे। देखिए बच्चों, अगर ये देखो, हम या, मैं आपको तुलना करके दिखाती हूँ दोनों प्रश्न में। देखो, अगर प्रश्न इस तरह का है कि उसमें लिखा हुआ है, दशमलव में है अगर मेरा प्रश्न, जैसे zero point zero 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 आठ तीन सात। ठीक है बच्चों, पहले क्या करना पड़ेगा मुझे यहाँ पर? दशमलव को तोड़ना पड़ेगा। और सारे बच्चे फटाफट अपनी कॉपीज पर तोड़ेंगे दशमलव कैसे तोड़ते हैं? सारे बच्चे तोड़ो, फिर मैं बताती हूँ। फिर आप सब मेरे ब्लैक बोर्ड से देख के देखना कि आप सही कर रहे हो। फटाफट। कम ऑन, फटाफट बच्चों करो, फटाफट निकालो। निकाल लिया होगा अब तक सब बच्चों ने? निकाल लिया सब बच्चों ने?
देखो देखो, अब देखो, मेरा देखो, कैसे लिखते हैं हम। जो मुझे संख्याएँ दी हुई हैं ज़ीरो के बिना, तीन संख्याएँ हैं, उसे ऐसे लिख दिया, एक लिखा, दशमलव के बाद कितने वो हैं, संख्याएँ। गिनो सारे बच्चे मेरे साथ गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छ। लिखो सारे बच्चे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छ। जिस जिस बच्चे ने यहाँ तक सही किया है, बहुत ही अच्छे बच्चे हैं वो, बहुत ही अच्छे। अब हम आगे लिखेंगे। देखो बच्चों, अब हमें क्या करना है? हमें तो क्या चाहिए? हमें क्या चाहिए? आठ दशमलव सैंतीस। हमें सिर्फ़ एक ही संख्या के बाद दशमलव चाहिए। तो यानी कि मुझे मुझे क्या चाहिए? यानी कि मुझे सिर्फ़ सौ चाहिए। बाकी मेरी जीरोस कितनी है? ये वाली ज़ीरो मेरी क्या है? बेकार है। इन ज़ीरो को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा? कम ऑन, सारे बच्चे अपनी अपनी कॉपीज पर करेंगे। अपनी अपनी कॉपियाँ उठाओ और करो, फटाफट करो। हमें इन्हें हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा? बताओ बताओ फटाफट। देखते हैं कौन सा बच्चा सबसे पहले करता है और दूसरे बच्चे को बताता है। बताइए, फटाफट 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 करिए करिए, फटाफट करिए। हाँ जी बच्चे, बहुत ही अच्छे बच्चे हैं, बहुत ही प्यारे बच्चे हैं। देखिए इधर देखिए, अब क्या सबने ऐसे ही किया है? हमको गुना करनी पड़ेगी चार ज़ीरो से और भाग भी करनी पड़ेगी चार ही ज़ीरो से। ठीक है, बच्चों ने ऐसे ही किया है? क्या सब बच्चों ने ऐसे ही किया है? किस किस बच्चे ने गलत किया है वो अपनी अपनी कॉपीज पर सही करे। जिस जिस बच्चे ने सही गलत किया है वो सही कर ले और आगे से ध्यान रखे कैसे करना है। अगर सब बच्चे इसी तरह करेंगे, एक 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 काम ध्यान में रखेंगे तो वो क्वेश्चन ज़रूर कर पाएँगे, इस प्रश्न को हल ज़रूर कर पाएँगे। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है मेरे बच्चों को? मैं उम्मीद कर रही हूं सब बच्चों को समझ में आ रहा होगा। आगे देखिए बच्चों, अब क्या करूंगी, ये चार जीरो से ये चार जीरो काट दूंगी। क्या बचा? आठ सौ सैंतीस बटा सौ गुना एक बटे दस की घात चार। ठीक है, ठीक है बच्चों? ठीक है? अब हम इसे कैसे लिख देंगे? आठ सौ सैंतीस बटा सौ को कैसे लिख देंगे? आठ दशमलव तीन सात गुना दस की घात माइनस के चार। ये ऊपर जाके क्या हो जाएगी? घटा की चार। ठीक है बच्चों? समझ में आया सबको? सबने ऐसे ही किया था? किस किस ने पहले निकाल लिया था? बहुत ही अच्छे बच्चे हैं वो। किस किस ने पहले निकाल लिया था? हाथ खड़े करो वो सारे बच्चे। देखो, दूसरे बच्चे देखो जिन बच्चों ने हाथ खड़े किए हैं। कितने अच्छे बच्चे हैं ये। आप भी अगली बार से अब जल्दी क्वेश्चन निकालोगे? ठीक है? चलो। अब हम क्या करेंगे? दूसरा प्रश्न करेंगे। दूसरा प्रश्न क्या करेंगे हम? इसी तरह अब हम करेंगे बिना दशमलव वाला दूसरा क्वेश्चन। ठीक है? जैसे थ्री, तीन, एक, आठ, छ, एक, दो, तीन, चार। ठीक है बच्चों? तीन, एक, आठ, छ, एक, चार ज़ीरो। ठीक है बच्चों? अब देखो, अब हम क्या करेंगे बच्चों? हमने क्या करना है? हमने सिर्फ़ तीन के बाद दशमलव चाहिए ना। तीन दशमलव एक आठ छ एक दो तीन चार, हमें ये चाहिए। ठीक है? तो यानी कि हमें कितनी ज़ीरो की आवश्यकता है? कौन बताएगा फटाफट? कौन बताएगा सारी क्लास को हमें कितनी जीरोस की ज़रूरत है? कितने शून्य चाहिए? बताइए फटाफट, कितनी शून्य की आवश्यकता है आपको? बताइए बताइए। देखिए, मैं बताती हूँ। सब बच्चों ने ऐसे ही किया है, देखिए कितनी ज़ीरो की चाहिए मुझे। देखो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। मुझे कितने शून्य चाहिए? सात। दोबारा से देखिए, जितने दशमलव के बाद मेरी संख्याएँ होती हैं, उतने मुझे क्या चाहिए? सारे बच्चे बताएँगे मुझे क्या चाहिए? उतने मुझे ज़ीरो चाहिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। लिखिए, एक डाल के हम क्या करेंगे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात ज़ीरो से भाग कर दिया और सात ज़ीरो से गुना कर दी।
ठीक है, अब हमने क्या किया, ये चार जीरो से अपनी वाली चार जीरोएं काट दी। ठीक है, इसके नीचे चार जीरोएं हैं और ऊपर क्या बचा हमारे पास, तीन एक आठ छ बटे हजार, ठीक है, गुना दस की घात छ। सब बच्चों को समझ में आ रहा है? आगे करिए, आगे पहले आप करिए, फटाफट करिए, अपनी अपनी कॉपीज पे फटाफट करिए। मैं देख रही हूँ कौन बच्चा कर रहा है, फटाफट करो। सारे बच्चे करेंगे, कोई बच्चा एक दूसरे की कॉपी में नहीं देखेगा, सब अपनी अपनी कॉपी में करेंगे। कौन बच्चा आगे बढ़ना चाहता है फटाफट वो करेगा। सारे बच्चे देखेंगे कॉपी में। सब बच्चों ने बनना है ना कुछ, है ना? देखो आगे क्या करेंगे, हमारे पास क्या है यहाँ पे देखो तीन जीरोएं हैं, तो वही पीछे से संख्याएं गिनो, एक दो तीन, गिनी हमने, दोबारा से गिनेंगे, एक दो तीन, तीन संख्याएं हैं, तो यानी कि तीन के बाद हम दशमलव लगा देंगे। ठीक है, तीन दशमलव एक आठ छ गुना दस की घात छ, दस की घात छ। सब किस किस बच्चों को समझ में आया? फटाफट बताएंगे, किस किस बच्चों को समझ में आया? सब बच्चों को समझ में आया? सभी बच्चे बहुत प्यारे हैं, सब बच्चे बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा, सभी बहुत अच्छे हैं, है ना बच्चों? सब बच्चे मेरे साथ काम करेंगे ना? बोलो, सब बच्चे काम करेंगे। सब बच्चों को आगे निकलना है, सब बच्चों ने कुछ बनना है, फटाफट काम करेंगे। समझ में आया? दोनों, दोनों में क्या उत्तर है, दोनों में क्या अंतर है? ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है? इसी तरह का अब हम एक और प्रश्न करेंगे। ठीक है, कौन कौन मेरे साथ करेगा? फटाफट लिखना शुरू करे। वो इधर उधर नहीं देखना है हमने, हमने सिर्फ ब्लैक बोर्ड पे देखना है। बोर्ड पे देखो सिर्फ, ठीक है, बोर्ड पे देखो, फटाफट लिखो।
लिखो। मोटे कागज की मोटाई जीरो दशमलव जीरो सात मीटर है। इसे मानक रूप में लिखो। चलो फटाफट करेंगे हम ये क्वेश्चन बच्चों। कौन कौन बच्चा मेरे साथ है? कौन कौन बच्चा आगे निकलना चाहता है बताइए। कौन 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 बच्चा आगे निकलना चाहता है? फटाफट बताइए बच्चों। आपने शुरू करा करना? ठीक है, चलो अब आप फटाफट कीजिए ताकि हम अपने सारा काम मिला सकें। देखिए पहले क्या करना है, अगर दशमलव वाला है तो जीरो दशमलव जीरो सात है तो पहले हमने दशमलव हटाना है। दशमलव कैसे हटाएंगे? दशमलव के बाद कितनी संख्याएं हैं? कौन बताएगा बच्चा? फटाफट बोलो बच्चों। एक, दो। कितनी संख्याएं हैं? दो। तो क्या करेंगे सारे बच्चे बताओ क्या करेंगे हम? कितने शून्य लगाएंगे, कितने जीरो लगाएंगे? जितनी संख्याएं उतने ही जीरो। ठीक है बच्चों, जितनी संख्याएं उतने ही जीरो। दो संख्याएं तो हम कितने जीरो लगाएंगे? दो। कितने जीरो लगाएंगे? दो जीरो। ठीक है बच्चों, अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर क्या करेंगे हम? हम कौन बताएगा बच्चे हमें क्या चाहिए? कौन बताएगा हम क्या करेंगे? देखो अपनी कॉपियों पे फटाफट, किस कौन कौन बच्चा फटाफट करेगा बताओ। ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हम क्या करेंगे? हमें तो सौ चाहिए ही नहीं नीचे, ठीक है ना? हमें तो हमें तो एक संख्या के बाद दशमलव चाहिए होता था, यहाँ पे तो संख्या ही एक है। इस सौ को हटाना है तो सौ से ही गुना, जिसको हटाना होता है उसी से गुना कर दो, उसी से भाग कर दो। कट गया ये, क्या बचा? सात गुना एक बटा दस की घात दो। आया मेरे बच्चों को समझ में? सारे बच्चे काम करेंगे, सारे बच्चे आगे निकलेंगे। फटाफट करो, करो बच्चों फटाफट।
सात गुना, इसे क्या लिख सकते हैं? घात को ऊपर ले आओ। दस की घात माइनस के दो। किस किस बच्चे ने ऐसे किया था? वो बच्चे बहुत ही अच्छे हैं। उन बच्चों के लिए तालियाँ। बहुत ही अच्छे बच्चे हैं। आया बच्चों समझ में? जिस बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है, वो मेरे साथ साथ काम करेंगे और घर जाके भी काम करेंगे। ठीक है? ठीक है बच्चों, सारे बच्चे करेंगे ना घर जाके काम? ये सारे क्वेश्चंस, सारे प्रश्न दोबारा अपने घर जाके करेंगे सारे बच्चे? करेंगे सारे बच्चे? मेरे बच्चे बहुत ही अच्छे हैं, सारे बच्चे, मुझे पता है। मैं उम्मीद करूँगी, ठीक है, कि सारे बच्चे घर जाके काम करेंगे और आगे बढ़ेंगे, है ना बच्चों? चलो हम अब आगे बढ़ते हैं। एक और प्रश्न करेंगे हम, मानक रूप में व्यक्त करो। देखिए, पौधों की कोशिकाओं का माप, पौधों की कोशिकाओं की माप ज़ीरो दशमलव ज़ीरो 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 एक दो सात पाँच मीटर है। इसे इसे मानक रूप में व्यक्त करो। कौन कौन बच्चा आप फटाफट मेरे साथ क्वेश्चन करेगा? कोई भी बच्चा इधर उधर नहीं देखेगा। सारे बच्चे एक के बाद एक काम अपने आप करेंगे ताकि सबको समझ में आए। सब बच्चे अच्छे से काम करेंगे। ठीक है? ठीक है, सारे बच्चे करेंगे? ठीक है, सारे बच्चे करेंगे? चलो करिए सारे बच्चे। बारह सौ पचहत्तर बटे कितनी संख्याएँ हैं? दशमलव के बाद कितनी संख्याएँ हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। आठ है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। ठीक है बच्चों, अब हमने क्या देखना होता था? दूसरा काम क्या देखते हैं सारे बच्चे मुझे बताएँगे, करेंगे सारे बच्चे अपनी कॉपियों पर। दूसरा काम फटाफट करेंगे सारे बच्चे। दूसरा काम मैं देख रही हूँ कौन कौन बच्चा कर रहा है। करेंगे सारे बच्चे। बच्चों आप ही के लिए हो रहा है ये काम। जो जो बच्चा करता रहेगा वो आगे बढ़ता रहेगा। जो बहुत अच्छे से बोर्ड पे देख रहा है उसे समझ में आएगा, जो बच्चा बातें कर रहा है उसे समझ में नहीं आएगा। इसे शरारतें नहीं करनी, बातें नहीं करनी। हमने कहाँ देखना है? बोर्ड पर, ताकि हम सबसे आगे निकलें। सब बच्चे आगे निकलना चाहते हैं ना? चलो, किस किस ने क्वेश्चन अभी तक तो बहुत से बच्चों ने क्वेश्चन खत्म भी कर लिया होगा। जो बच्चा मेरा अच्छा बच्चा है उसने क्वेश्चन खत्म भी कर लिया होगा। अब हम क्या देखते हैं, हमें एक दशमलव के बाद एक के बाद दशमलव चाहिए, यानी कि हमें सिर्फ तीन संख्याएं, तीन जीरोएं चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हमें ये वाली संख्याएं नहीं चाहिए, तो हम एक दो तीन चार पाँच, पांच संख्याओं से क्या करेंगे, गुना और उसी से भाग कर देंगे। मेरे बच्चों को समझ में आ रहा है ना हमने कैसे किया, ये बात ध्यान से समझो। इस काम को करने के बाद हमें ये देखना होता है कि हमें एक के बाद दशमलव चाहिए ना, तो बाकी के जो ये तीन है इसके, इसको दशमलव में बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सिर्फ नीचे तीन संख्याओं की तीन जीरोस की जरूरत है, बाकी डिजिट तो हमारे लिए बाकी संख्याएं बेकार है। इन बाकी संख्याओं को हटाने के लिए मुझे कितनी जीरो हैं ये गिननी पड़ेंगी। एक दो तीन चार पाँच, पांच संख्याएं हटानी है, पांच जीरो हटानी है, तो उन्हीं संख्या से मैंने गुना कर दी, उसी संख्या से मैंने भाग कर दी। मेरे बच्चों को समझ में आ रहा है? बहुत अच्छे बच्चे हैं, फटाफट कर रहे हैं सारे बच्चे। देखिए अब हमने क्या किया, देखो यहाँ पे हम इसे कट कर देंगे, काट दिया मैंने। क्या बचा मेरे पास, बारह सौ पचहत्तर बटे हजार गुना एक बटे दस की घात, क्या बची, दस की घात पांच। सब बच्चों ने ऐसे ही किया था? किस किस बच्चे ने ऐसे किया था, कौन बताएगा मुझे? सभी ने ऐसे किया था ना?
हाँ, सारे ही बच्चे बहुत अच्छे हैं। जिसने चलो किसी ने बीच में गलत कर भी लिया था तो वो सही कर लेगा। करो करो फटाफट, अगला काम करो। इतने सारे बच्चे फिर ब्लैक बोर्ड से मिलाना, सारे बच्चे ब्लैक बोर्ड से मिलाएंगे। फिर जिस बच्चे ने आगे बढ़ना है वो फटाफट काम करेगा। करो करो बच्चों, फटाफट करेंगे सारे बच्चे। अब देखो ये तीन जीरो हैं तो हम क्या कर देंगे इसे, एक दशमलव दो सौ पिछहत्तर गुना दस की घात माइनस पाँच। आ गया मेरे बच्चों का समझ? मेरे बच्चे बहुत ही अच्छे बच्चे हैं। बच्चे किस किस ने कर लिया? हमने देखो, हमने इस क्वेश्चंस में, इन प्रश्नों में क्या क्या बातें याद रखनी है, ठीक है? मुख्य बातें, मुख्य बातें क्या क्या याद रखनी है लिखेंगे सारे बच्चे। पहली बात, एक संख्या के बाद ही, एक संख्या के बाद ही दशमलव होना चाहिए। ठीक है बच्चों, एक संख्या के बाद ही दशमलव होना चाहिए। सबने लिख लिया? दूसरी बात, अगर संख्या दशमलव में है तो उसे हम बिना दशमलव के बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? दशमलव को हटाकर। उसके बाद हम देखेंगे कितनी शून्य की आवश्यकता नहीं है।
जितने शून्य की आवश्यकता नहीं है, उतने ही शून्य से भाग और क्या कर देंगे? गुणा कर देंगे। अगला क्या लिखेंगे? अंत में शून्य काट कर मानक रूप में व्यक्त कर देंगे। मानक रूप में व्यक्त कर देंगे। ठीक है बच्चों? सब बच्चों को समझ में आ रहा है मेरे बच्चों को? फटाफट करिए। फटाफट करिए बच्चों। ठीक है? चलो। अब हम अंत में एक और प्रश्न करेंगे। ठीक है? जैसे सारे बच्चे लिखो। तीन, एक, आठ, छ, एक, दो, तीन। क्या करेंगे सब बच्चे पहले अपनी उत्तर पुस्तिका पर लिखेंगे? अपनी कॉपी पर लिखो बच्चों सारे। कितने हैं ये? हमें पहले यहाँ पे तो दशमलव है ही नहीं तो हमें तीन के बाद दशमलव चाहिए इसमें तो है ना? तो ये कितने संख्याएँ हैं? कितनी संख्याएँ हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छह संख्याएँ हैं ना ये? तो मुझे छह ज़ीरो से भाग करनी पड़ेगी और छह ही ज़ीरो से गुना करनी पड़ेगी।
ठीक है ना? तो मैं तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो मेरी क्या हो जाएँगी? रुको। छः ज़ीरो से भाग और छः ज़ीरो से गुना। कैसे की समझ आ गई ना? हमने तीन के बाद दशमलव चाहिए। इनके बाद यानी कि इनकी इतनी संख्याएँ होनी, इतने ज़ीरो होने चाहिए, तभी हम तीन के बाद दशमलव लगा सकेंगे। तो कितने ज़ीरो चाहिए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। ठीक है ना बच्चों? तो उतने से ही मैंने क्या कर दिया? उतने से ही मैंने क्या कर दिया बच्चों? उतने से ही क्या कर दिया मैंने? हमने क्या कर दिया? तीन ज़ीरो से काट दिए तीन ज़ीरो। क्या बचा? दस की घात छ। ठीक है? ठीक है बच्चों, अब हम करेंगे तीन दशमलव एक आठ छ गुना दस की घात छ। ठीक है बच्चों, सब बच्चों को समझ में आ रहा है? ये मेरा क्या हो गया? मानक रूप आ गया। ठीक है ना? बहुत ही आसान है। अब सब बच्चे घर जाके देखो कौन सा काम करेंगे। लिखो प्रश्न, मैं बताती हूँ। पहला प्रश्न करके आओगे घर से, छ ज़ीरो दो एक दो तीन चार। ठीक है? छ ज़ीरो दो एक दो तीन चार। ठीक है ना? सब बच्चे करके आएँगे और दूसरा प्रश्न करके आएँगे, zero point zero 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 नौ चार दो। ज़ीरो दशमलव ज़ीरो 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 नौ चार दो। ठीक है? सब बच्चे ये वाले दोनों प्रश्न करके आएँगे घर से। ठीक है? अगली कक्षा में आके पूछा जाएगा उनसे कि क्या, क्या उत्तर रहा उनका। सारे बच्चे करेंगे ना? सब बच्चे करेंगे, सब बच्चे।
ठीक है? तो।